नबस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं चोहान वीडियो और आज की वीडियो में हम एक काफी इंपोर्टन अपडेट के बारे में बात करेंगे जून 2021 एक्जाम पोस्ट पॉन हो सकते हैं इसके बारे में खुद इग्रू ओफिशल की तरफ से कन्फर्मिशन दी गई है आज क की वीडियो में उसी के बारे में बात करेंगे साथ में बात करेंगे असाइमेंट समिशन के बारे में भी तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखें अगर आप इग्रू के सुट्रेंट है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आप इस वीडियो को लाइक भी कीजि June 2021 में जो exam होने वाला है 15 June 2021 की जो date seat है कि तब से exam होंगे उसको आगे पोस्ट पॉन किया जा सकता है यहनकि 15 June में जो exam होने वाले थे उनको जुलाई में या फिर अगस्त में करवाया जा सकता है उसके साथ साथ कुछ student के मन में हमेशा ये confusion रहते है कि क्या promotion और postpone का मतलब एक ही है postpone होता है कि आपका जो exam आज होने वाला है यानकि 15 जून को होने वाला है उसको हो सकता है 15 जुलाई को या पहली जुलाई से आपको exam conduct करवाया जाए यानि कि exam postpone होंगे यानकि जो date दी गई थी अभी exam की उनको आगे बढ़ाया जा सकता है और promotion का मतलब होता है कि आपको exam देने की ही जरुरत नहीं है और आपको बिना exam दे ही promote कर दिया जाएगा तो June 2020 में जो exam होने वाले थे उनमें कुछ student को promote किया गया था लेकिन June 2021 यानि कि इस बार जो exam होने वाले हैं उसमें अभी तक सिर्फ ये कहा गया है कि आपका जो exam है वो postpone हो सकते हैं यान कि exam सबके अभी conduct होंगे promotion के बारे में कोई बात नहीं कहीं गई है सिर्फ इतना कहा गया है कि आपके जो exam है वो postpone हो सकते हैं अब assignment submission के बारे में बात कर लेते हैं अपरल 2021 से अनक अडमी नए batches स्टार्ट कर रहा है अनक अडमी SSC preparation का best platform है जिसमें best educators पूरे इंडिया के वो पढ़ाते जैसे की नीरा जागेट सर प्रतियोगीता मंत्र रानी सिंग मेडम अंकेच अवस्ती सर अभिनाय सर्मा सर और जो batches start हो रही है वो है CAT master batch सभी government exam के लिए 28 अपरल से शुरू हो रहा है आखरी पड़ाव SSC CGL 2020 exam उसके बास संकल्प 1000 प्लस selection batch SSC CGL 2020 28 अपरल 2021 से शुरू हो रहा है सफलता batch SSC CGL CHSL 2021 exam 28 अपरल 2021 से शुरू हो रहा है उसके अलावा exam cracker batch SSC CGL 2021 2022 exam 9 मंत की duration है target SSC multitasking staff MTS exam 2020 foundation batch SSC satanographer 2021 exam और lakse SSC CPO 2021 exam foundation batch SSC JD Constable 2020 exam सभी 8 सपरल से start हो रही है unacademy combat India's biggest free scholarship test bank exam के लिए एक करोड तकी scholarship इसमें जी जा रही है अगला SSC combat जो होने वाला है वो है संडे को हर संडे को SSC combat करवाया जाता है 12 बजे जो की आप हिंदी में भी उपलब जाए आपको जो code यूज करना है वो है चोहान वीडियो C-H-A-U-H-A-N-V-I-D-E-O-S चोहान वीडियो जिसका link भी आपको description में मिल जाएगा और SSC exam का mega subscription offer भी है अगर आप एक साल का subscription लेते हैं तो आपको दो मंद का free मिलेगा और अगर आप दो साल का subscription लेते हैं तो आपको चार महिने का subscription free मिलेगा offer valid 28 April तक है तो आपको जल्दी से code यूज करना है चोहान वीडियो और आपको extra 10% discount भी मिलेगा C-H-A-U-H-N-V-I-D-E-O-S चोहान वीडियो और आपको batches का link जो है वो भी आपको मिल जाएगा description box में तो description box खोलिए और आप इन सब batches को access कर पाएंगे Assignment submission के वारे में बात की कई है जिसमें कहा गया कि Official announcement for extended the assignment shall be made within a couple of days यान कि अगले कुस दिनों के अंदर Assignment submission की last date को extend करने की घोसला की जा सकती है but I can confirm that it will be extended via month यान कि कम से कम एक महिने के लिए आपके लिए Assignment submission की last date extend की जा सकती है Student had been requesting an extension in the assignment submission deadline because the pandemic has led to lockdown like restrictions in some states with the possibility of it being implemented by a few more यान की जा सकी इस समय student लगातार मांग करने की Assignment submission की last date extend की जाए काफी सारे ऐसे ही सिटीज है जहांपर lockdown लगा हुआ है या फिर इस तरीके की restrictions है जहांपर आप फ्रीली assignment अपने submit नहीं कर वा सकते तो उसे काफी सारे इस्टोयन को दिक्कत हो रही है इसलिए लगातार इस्टोयन मांग कर रहे हैं की Assignment submission की last date जो है वो extend की जाए Last year Igno had accepted online assignment and copies of handwritten assignment as there was national-wide lockdown but no specific instruction for the same has been given this year यानि की पिछली बार Igno ने कहा था कि आप अपने जो assignment है उनको online submit कर दीजे लेकिन इस बार specifically Igno ने ऐसा नहीं कहा यानि की online और offline दोनों की सुविजा दी गई है जैसा कि आप जानते हैं कि आपको अपने regional center की website पर चेक करना है कि आपके regional center ने आपको offline assignment submit करने के लिए कहा है या online assignment submit करने को कहा है तो आपके लिए दो good news है पहली assignment submission की last date extend हो रही है और दूसरी अच्छी खबर ये है कि आपके exam भी postpone होंगे यानि कि आपके जो 15 जून 2021 से exam होने वाले थे अब वो आगे extend होंगे और हो सकता है कि आपको July से exam देने हो तो इस वीडियो में इतना ही वीडियो और आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए से और जरूर